हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Cypon Syrup के बारे में, जो कि इसका इस्तेमाल भूख को बढ़ाने के लिए काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ ही साथ यह काफ़ी तरह की प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए और भी रोगों में इस्तेमाल किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Cypon Syrup के बारे में। इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, इन कॉम्बिनेशनों का क्या वर्क है, कौन-कौन से रोगों में फ़ायदा करता है, क्या डोज है, क्या नुकसान है, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Cypon Syrup, जो कि आपके पास के मेडिकल स्टोर पर बहुत ही आसानी से मिल जाता है। दो सौ एम एल की पैकिंग में आती है, अंठानवे रुपये इसका प्राइस है और जेनो फार्मास्यूटिकल कंपनी की बनाई हुई यह मेडिसिन है। प्राइस इसका फ्लक्चुएट होता रहता है, कम ज़्यादा होता रहता है। यह हमने बेसिक डिटेल के बारे में जाना Cypon Syrup के बारे में। अब बात करते हैं Cypon Syrup में क्या क्या कॉम्बिनेशन है। तो इसमें काफ़ी अच्छे अच्छे कॉम्बिनेशन है, जैसे कि Cyproheptadine, Tricholine Citrate, इसके अलावा जो तीसरा कॉम्बिनेशन है Sorbitol. अब बात करते हैं हर एक कॉम्बिनेशन का क्या क्या फायदा है। Cyproheptadine हाइड्रोक्लोराइड, जो कि हर एक पाँच एम एल की डोज में आपको टू एम जी Cyproheptadine मिल जाता है और यह एक तरह का एंटी हिस्टामिन मेडिसिन है। इसके अलावा यह एपिटाइट को स्टिमुलेट करने में काम करता है, भूख बढ़ाने की शक्ति में काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ ही साथ एलर्जिक रिएक्शन में भी इसे इस्तेमाल करते हैं। इसके साथ ही साथ अपने डॉक्टर के हिसाब से अलग-अलग रोगों में इस्तेमाल करते हैं, पर इस सिरप में एपिटाइट को स्टिमुलेट करने में काफ़ी अच्छा इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा जो अगला कॉम्बिनेशन है Tricholine Citrate, जो कि हर एक पाँच एम एल में आपको दो सौ पचहत्तर एम जी मिल जाता है और यह एक तरह का bile acid, bile acid binding agent के रूप में काम करता है, जो कि हेपेटिक कंजेशन जैसी शिकायतों में इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा लीवर डिसफंक्शन के पर्पज में इस्तेमाल करते हैं। जो अगला कॉम्बिनेशन है Sorbitol, जिसमें हर एक पाँच एम एल में आपको Sorbitol दो ग्राम मिल जाता है, जो कि इसका वर्क ऑस्मोटिक लैक्सेटिव के रूप में काम करता है या कब्ज की शिकायत को दूर करने में काम करता है, आंतों की सफाई करने में काफ़ी मददगार होता है। तो यह ओवरऑल कॉम्बिनेशन जो कि आपको पेट की समस्याओं से जुड़ी रोगों को खत्म करने के लिए, इसके अलावा भूख को बढ़ाने में काफ़ी अच्छा मदद करता है। Cypon Syrup को खास तौर पे भूख को बढ़ाने के लिए ज़्यादातर इसे इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ ही साथ जो भी टॉक्सिक होते हैं हमारी इंटेस्टाइन में, उनको यह निकालने का काम करता है। इसके अलावा कब्ज की शिकायत को खत्म करता है। तो यह इन सभी पर्पजों में फायदेमंद होता है। बात करें इसका क्या डोज है, तो डोज आपकी डिपेंड करती है कि आपकी एज क्या है, आपका वेट क्या है और आप इसे किस पर्पज में लेना चाहते हैं। नॉर्मली इसका व्यक्ति इस्तेमाल खाना खाने के बाद पाँच से साढ़े सात एम एल की डोज में दिन में दो बार इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसका डोज लेने से पहले एक बार डॉक्टर या फार्मेसिस्ट से जरूर कंसल्ट कर सकते हैं, नहीं तो नॉर्मली आप इसे पाँच से साढ़े सात एम एल दिन में दो बार इस्तेमाल कर सकते हैं। बात करें क्या नुकसान हो सकता है, तो इसका किसी भी तरह कोई नुकसान देखने को नहीं मिलता है। अगर आपको यह कॉम्बिनेशन सूट नहीं करता है तो आपको वॉमिटिंग, सर में दर्द होना, इस तरह का नॉर्मल स्टेज पे आपको साइड इफेक्ट देखने को मिल सकता है। किसे नहीं लेना है, अगर आप शुगर पेशेंट हैं या बीपी पेशेंट हैं, अगर आपको किसी भी तरह क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में आपको कोई मेडिसिन चल रहा है या आप प्रेग्नेंट लेडी हैं या ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं, तो इन सभी कंडीशनों में आप इसे इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर या फार्मेसिस्ट से जरूर कंसल्ट करें। तो यही था Cypon Syrup के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो और ये जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको ही वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.